लोगों के मन में एक सवाल अक्सर पैदा होता है कि अगर dialysis करेंगे तो हमेशा तो नहीं करना पड़ेगा, क्या किडनी इससे ठीक हो जाएगी या किडनी इससे ख़राब हो जाएगी। और करीब करीब हर मरीज़ का ही सवाल होता है कि dialyसिस के क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं किडनी के ऊपर। एक्चुअली dialyसिस की जो प्रक्रिया है उसमें हाथ या गले के थ्रू या जांघ के थ्रू ब्लड निकाल के मशीन में सफाई के लिए भेजते हैं और dialyसिस की मशीन तो किडनी को छूती तक नहीं है। यह किडनी का काम करने का कृत्रिम रूप है, आर्टिफिशियल तरीका है जिसमें किडनी को टच नहीं करते, सिर्फ ब्लड मशीन में जाता है और साफ होके वापस आ जाता है। तो यह dialyसिस न किडनी को ठीक करती है न किडनी को ख़राब करती है। तो इसमें भी लोगों की बहुत भ्रांतियां छिपी हुई हैं। अगर किडनी फेलियर का कारण टेम्प्रोरी है, किसी इन्फेक्शन के कारण, डिहाइड्रेशन के कारण, एंटीबायोटिक के कारण, किसी दवा के रिएक्शन के कारण या यूरिनरी ट्रैक में रुकावट के कारण किडनी फेलियर में गई हो और उन कारणों को हम दूर कर दें तो वह किडनी फेलियर ठीक हो जाती है। आमतौर पे ये दो तीन हफ्ते का वक्त लगता है ऐसी किडनियों को ठीक होने में। और ऐसे मरीजों में dialyसिस की ज़रूरत तभी तक है जब तक किडनी फेलियर में है और kidney function normally less than ten percent हो। जब ऐसे मरीजों में किडनी ठीक हो जाती है तो dialyसिस की ज़रूरत बंद हो जाती है। तो ऐसे मरीजों में ऐसा नहीं है कि एक बार dialyसिस कर दिया तो उसकी लत पड़ गई। एक बीमारी होती है जिसे रैपिडली प्रोग्रेसिव रेनल फेलियर बोलते हैं, जिसके पीछे क्रेसेंटिक ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस नाम की बीमारी छिपी होती है। इस बीमारी की खास बात यह है कि अगर इस बीमारी को हम समय रहते डायग्नोसिस कर लें, इसमें किडनी बायोप्सी का सहारा लेना पड़ता है और दवाइयाँ आती हैं जो किडनी फेलियर से मरीजों को बचाती हैं। तो अगर समय रहते इस बीमारी को पकड़ लिया गया, कहने का मतलब किडनी सूखने के पहले शुरुआती एक दो महीने में ही अगर इलाज हो गया तो किडनी ऐसे कंडीशन में भी ठीक हो जाती है और dialyसिस की रिक्वायरमेंट टेम्प्रोरी रहती है, परमानेंट नहीं रहती। लेकिन दुर्भाग्य यह है कि बहुत बार मरीज अर्ली स्टेज में नहीं आ पाते। अगर गुर्दे छोटे हो गए हों और किडनी परमानेंटली ख़राब हो गई हो और किडनी की प्रॉब्लम दो तीन महीने से ज़्यादा से बनी हुई हो, तो ऐसे मरीजों में चूँकि वह अंग हमेशा के लिए चला गया तो dialyसिस की ज़रूरत भी हमेशा के लिए रहेगी। लेकिन अगर ऐसे मरीज गुर्दा प्रत्यारोपण करा लें और ट्रांसप्लांट करा लें तो dialysis की ज़रूरत फिर से ख़त्म हो जाएगी। तो संक्षेप में ये कह सकते हैं कि किडनी फेलियर में dialysis की जब ज़रूरत है तो ज़रूर लेनी चाहिए। dialysis न किडनी को ठीक करती है न ख़राब करती है। dialysis तो अमृतमयी है, यह किडनी फेलियर के कारण मरने नहीं देती। तो इसका सदुपयोग करना चाहिए, इससे डरना नहीं चाहिए। धन्यवाद।